पूंत hiçbir से अर्म टोपिक जो से तौाइए तो जो स्टार्ट करते हैं तो आज लोगोenne में चाल ऑद है को वर्ल कैंसे डेयर लेकिन किसी कारण से हम बीडियों नहीं बना पाए तो आज एक दो दिन बादी सहीं उसी को जागरूप करने के उद्धेश्य से अभित के समय में जो सबसे ज्यादा तीजी से फैलने वाला जो बीमारी है वह कैंसर है और एक ऐसा विमारी है जिसका समझे की तरह से पूर्ण रूपेन इलाज नहीं है लेकिन यदि प्रारंबी का वस्ता में इसको डाइग्नोस कर लेते हैं तो इसका इलाज है कैंसर सरीर के सारे भागों में होता है पहले आज जानेंगे कैंसर क्या है कितनी तरह की कैंसर होते हैं कितने भाग में होते हैं फिर हम लोग एक कैंसर के बारे में डील करेंगे तो आज सारे कैंसर को एक वीडियो में डील करना उचित नहीं होगा तो आज हम लोग क्यों ब्रे के चपेट में हैं हर दो घर तीन घर पे चार घर पे आपको कोई कैंसर का पैसेंट मिल जाएगा जिसका सबसे बड़ा कारान मोटापा ध्रूंपान अन्कोहल का सेवन अनियमित दिन चैरिया मतलब कि हमारा जो लाइफ है और खान पान में गड़वड़ी जो खाना पीना का ज में बहुत बिदार जे गरme on Mayalpla जो कीड़ा मारने वाले डवड़ा मारने विव्यां इसे तक मैं अतलब कि आपका फल होगा ही दी केसा क्वाजर्टंफ की ख Epic dol की सिगे सगें ऐसें सब्सक्रीट आज दुसें ख़ा रहे हैं आप सब्सक्रीट कर देशन क्यों कि आज कल खाना भी अजब कि सब रचक्टर कर child को पादन को बहुत सरा कि कि ए composition सरितों को полож剪 뒤 कि हमारा जो किसी को काम है और कोई भी थोड़ा इधर सुधर जाना है तो मतलब की अराम से जाएगा पैदल यूज नहीं करता है पैदल चलता नहीं है बयाम नहीं करता है भाग धोड़ बड़ी जिन्दगी हो गई है तो इसका दूस्परभाव कहिए या फिर आपको काम का लोड इतना है कि सोने का तरीका अच्छा नहीं है खाने का तरीका अच्छा नहीं है और खाने में जो आप फास्टूट का ज्यादा सेवन कर रहा है इससे कैंसर का प्रकॉप बड़ा है तो आप समझ लिए कैंसर होता है क्या है कैंसर आप भासा में कहें हमारा जो बड़ी जो है वह अंग आउस्टिक किसी कारण से चो हमारा सेल का ग्रोथ यद खीक जौने लगे लोग मतलब कि जो को लोग कैंसर चलब 되는 ओंप कोशिका या उत्तक में या सेघरल टिसू में ईक्स्ट्रा ग्रॉथ हो जाए जो नॉर्मल ग्रॉथ है उससे रिगारण तरह का ग्रॉथ होना स्टाट सब्सक्राइब तुम К mejback एक सब्सक्रों कि का मॉलता है वह तरह का ट्यूमर होता है हम लोग म swatch संख ऐन केंसरी से जो वह लो होता है उसमें बहुत तीजी से क्रोथ होता है और फीसली Representatives सब्सक्राइब कर प्रभत कीसर में लोग बहुत स्थां और में होता है तो चरीश कोक। एक मेटा स्टेटिस वाला जो कैंसर होता है तो समय पर डियागनॉसिस कर लें तो इसको अहीं रिख संभाव है उद्टर परसेंट है इसली सब को बाधा पर Weas इर्थी हमारा यह संदग coraline करने की दवारा यह वेट हो के द्वारा भी cancer awareness जूराइज जाता है बीहर सरकार अर्भारत सरकार के दौरा भी cancer awareness ब्लाइज जलाइज जता है और cancer पे ़माना जरूरी है इसके लिए हो ठाल चार फर्ाक और kuin इसकाड करें एक करिये तो सब्सक्रिक क की भी है कंसर कारी । इतना भी पर यह कर ले ले कि पयास कर मेंजने का चांस तो केनसर के इलाज के लिए तीन तरड़ा का थ्रेपिस्ट माल के जाता है एक तो सार्डिकल लिमोवल के द्वार के द्वारा त्रैपी में दवा के द्वारा ईलाज होता है तो सबसे पहले cancer नहीं हो, उसके लिए क्या करना है, उसके लिए नीमित बयाम करना है, regular size करना है, मोटापा पर कंट्रोल करना है, दिन चरिया को सही रखना है, खान पान में मतलब पर हेज करके खाना है, जो खाने वाला चीज़े उसको खाना है, अलकुहल का यूज नहीं करन करना है, सिगरेट का smoking नहीं करना है, डेली बयाम करना है, योगा करना है, फिसकल एक्टिविटी को बढ़ाना है, और कहीं से उस लिए, अब हम लोग आज से स्टार्ट करें cancer, तो डेली कुछ नहीं कुछ cancer का हम लोग डालेंगे, किसी दिन breast cancer के बारे में डालेंगे, किसी से रियाडिंग चीज बताएंगे, आपको कैसे बचाव करना है, कैसे जागरू करना है, अभी इसके बास जो हम वीडियो बनाएंगे, वह ब्रेश्ट कैंसर पे होगा, महिलाओं में और पूर्सों में सबसे ज्यादा होने वाला cancer, ब्रेश्ट कैंसर होता है, जितना cancer उसके वर्डी में होगा, उसका 50% cancer, ब्रेश्ट कैंसर होता है, और मेल में आईए, तो मेल में भी ब्रेश्ट कैंसर होता है, लेकिन कौम चांस, 1-2% मेल में भी ब्रेश्ट कैंसर होता है, अब अगला जो वीडियो नाएंगे, उसमें आपको ब्रेश्ट कैंसर के बारे में डाले है लेकिन यदि अर्लियर डाइगनोसिस नहीं हुआ जब बिमारी फैल चुगा तो ब्रेश्ट कैंसर एक ऐसा रूप ले लेता है जब मेटाइस्टेटिक्स हो जाएगा तो उसमें क्या कि सारे भागों में फैल जाएगा तो उसमें कैंसर ब्रेश्ट कैंसर वाला पेसिंट न कोई पढ़ा लिका है तो अपने घर के लोगों को भी पचान सकता है कि कैसे हो रहा है इसके लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो को डालें